लागू करो लागू करो। दो बच्चों का कानून। लागू करो लागू करो। बढ़ती जो आबादी है। देश की बर्बादी है। बढ़ती जो आबादी है। देश की बर्बादी है।
नमस्कार, Livejanadesh में आपका स्वागत है। इस वक्त खड़े हम कलेक्ट्रेट पर, जहां एक प्रदर्शन हो रहा है और प्रदर्शन अगर देखें तो देश का एक महत्वपूर्ण मुद्दा, एक बड़ी आवाज़ उठा रहे हैं कुछ लोग जो समाज सेवी हैं और कहीं ना कहीं बहुत जिम्मेदार लोग हैं। मुद्दा है जनसंख्या का, यानी जनसंख्या जो कहीं ना कहीं विस्फोटक बनती जा रही है हिंदुस्तान में, और दूसरा देश ऐसा है हिंदुस्तान जिसमें जनसंख्या विस्फोटक रूप में हो रही है, लेकिन लोग कहीं ना कहीं आज स्ट्राइक करने को तैयार है और सरकार को चेता रहे हैं। जिस तरीके से जनसंख्या बढ़ रही है, देश की स्थिति को लेकर यहाँ लोग बैठे हैं और धरने पर बैठे हैं। आइए इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर पूरा मामला क्या है, जिस तरीके से यहाँ धरना चल रहा है, धरना भी और कहीं ना कहीं अपनी एक मांग है सरकार से, जनसंख्या कानून जो बनाने की बात है, उसके नियंत्रण करने की बात है। तो कुछ लोग हैं जी, आपका नाम क्या है?
अमरपाल सिंह कुमार।
धरने पे बैठे हो यहाँ, क्या मुख्य मांग है?
जी। दो बच्चों का मांग है, कानून बने।
कानून बने, सर क्या कहोगे?
मे, मेरा नाम मनुपाल बंसल है। हमारा संगठन जनसंख्या समाधान फाउंडेशन पिछले लगभग सात वर्षों से कार्य कर रहा है। राष्ट्रहित के लिए हम लोग मांग उठाते आ रहे हैं कि देश में जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू हो, राष्ट्र हित में और हमारे जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनके हित में, क्योंकि जिस तरह से जनसंख्या बढ़ती जा रही है, इसी तरह से जनसंख्या बढ़ती रही तो आने वाले टाइम में संसाधन बहुत कम पड़ जाएंगे। इन संसाधनों को लेकर अब से पहले भी बहुत समस्याएं खड़ी हुई है और आने वाले टाइम में और ज़्यादा समस्याएं खड़ी होगी। ये गृह युद्ध के हालात तक आ जाएंगे यदि देश में जनसंख्या नियंत्रण कानून नहीं लागू हुआ, क्योंकि देश में ऐसे बहुत लोग हैं जिन्होंने अपने ऊपर स्वयं ही जनसंख्या नियंत्रण कानून लगा चुके हैं, जो हम दो हमारे दो करें। बहुत से ऐसे लोग हैं जो अभी इस बात को नहीं समझ रहे हैं। इससे बड़ा खतरा और कुछ नहीं हो सकता देश के लिए। हमारे देश में दस समस्याओं के समाधान ना करके एक समस्या का समाधान कर दें हमारी सरकार कि जनसंख्या नियंत्रण कानून ला दे तो स्वतः ही दस जन समस्याओं का समाधान हो जाएगा।
मूल रूप से अगर समस्या का समाधान बता रहे हैं आप, क्या-क्या समस्याएं बड़ी हैं और क्या उनका समाधान होगा जनसंख्या कानून बनने से?
जनसंख्या जो नियंत्रण कानून लग जाता है, इससे बहुत समस्याओं का निदान हो जाएगा। जैसे संसाधन हमारे सीमित हैं, वो कम पड़ते जा रहे हैं, चाहे वो ज़मीन हो, चाहे वो प्रॉपर्टी हो और एनीबडी कोई भी चीज़ हो, या बीमारी आई हो हमारे यहाँ, यदि इस तरह से जनसंख्या बढ़ती है जा रही है तो बीमारी भी कंट्रोल नहीं हो पाएगी। और बहुत चीज़ें हैं जिनसे आने वाले टाइम में यदि जनसंख्या इस तरह से वृद्धि होती रहेगी तो आप सभी के सामने है, जल संसाधन, चाहे खान पान की चीज़ें हों और बहुत चीज़ें हों, रहन सहन हो। कई बार अभी दिल्ली में आपने सुना हो पानी के ऊपर कई लोगों का मर्डर हो गया था। तो सुविधाओं के अभाव में भी एक दूसरे पर लोग उलझेंगे। यहाँ तक कि मैं बोल रहा हूँ कि गृह युद्ध के हालात आ जाएंगे यदि जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू नहीं किया गया तो।
साफ तौर पर बताया मनुपाल बंसल ने, गृह युद्ध के आसार बन रहे हैं। आप ये बताइए, सरकार लगातार आप मांग कर रहे हैं, बहुत संगठन इसमें कानून की बात करें, नियंत्रण की बात करें, जो जनसंख्या एक विस्फोटक रूप में, क्या सरकार इसमें क्यों कदम नहीं उठा पा रही है आखिर, ऐसा क्यों?
देखिए, सरकार की अपनी बहुत सारी समस्याएँ होती हैं। हमने देखा कि पिछले साल जब सीएए लागू हुआ था, जो किसी के भी खिलाफ नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी उसकी खिलाफत हुई। तो सरकार को अपनी चीज़ें देखनी होती हैं और इसके साथ साथ हम लोगों का भी अपना दायित्व है। जब तक समाज से लोग बाहर निकल के नहीं आएंगे, सरकार से मांग नहीं करेंगे, तब तक सरकार भी कोई कानून बनाने वाला नहीं है। अभी सरकार ने कृषि कानून बनाए थे, देखिए कितना विरोध हो रहा है, सरकार को रोक के खड़ा कर दिया। इसलिए जनसंख्या कानून भी जब बनेगा, जब हम लोग बाहर निकल के आएंगे और उससे मांग करेंगे, सरकार को लगेगा कि हाँ ये देश हित में है और देश हित में लोग इसको मांग, मांगते हैं, मांग कर रहे हैं, तभी सरकार बनाएगी, अदरवाइज वो नहीं बनाएगी।
कितने दिन से ये आपकी जो मांग है ये चल रही है और ये कब तक चलेगी मूल रूप से?
देखिए, सात साल से हम लोग लगातार इस पे काम कर रहे हैं और ये जब तक ये कानून देश में नहीं बनेगा तब तक हम करते रहेंगे, क्योंकि हम लोग एक सच जानते हैं कि सरकार चाहे जितना विकास कर ले, कितना भी विकास कर ले, जिस तेज़ी से जनसंख्या बढ़ रही है वो विकास कम ही होगा, चाहे वो सड़कें हो, चाहे वो पानी हो, चाहे वो राशन हो, चाहे वो बिजली हो, या कोई भी हमारी मूलभूत समझ जो है सुविधाएं हो, वो सब कम पड़ती जाएंगी जितनी तेज़ी से रफ्तार से हमारी जनसंख्या बढ़ रही है।
तो जनसंख्या के अगर देखा जाए तो सरकार क्या इस जनसंख्या नियंत्रण में क्या बेटर रहेगा? अगर आप सरकार तक अपनी मांग पहुंचा रहे हैं तो कानून किस तरीके का बनना चाहिए आपके हिसाब से?
देखिए, बिल्कुल साफ साफ हमारे हम लोगों की ये मांग है कि एक बहुत सख्त कानून बने जो सब पर बिना किसी जाति धर्म के सब पर समान रूप से लागू हो। दो बच्चों के बाद में यदि कोई आदमी तीसरा बच्चा पैदा करता है तो उसकी सारी सरकारी सुविधाएं खत्म हो, उसको सरकारी नौकरी खत्म हो, और यदि तीन के बाद भी चौथा करता है तो उस पति पत्नी को दस साल की सज़ा हो और उनका मताधिकार जो है ख़त्म हो। तो उस ये जब सब चीज़ें इसमें आएंगी, सख्त कानून बनेगा, तभी कहीं इस कानून को लोग मानेंगे, अदरवाइज नहीं मानेंगे।
जिस तरीके से बताया आर्य जी ने कि कहीं ना कहीं बहुत सख्ती से जो कानून है वो बनेगा तभी जाके कुछ होगा। आप ये बताइए, जिस तरीके से यहाँ फ़िलहाल स्थिति बनी हुई है, लोगों लोगों की प्रतिक्रिया क्या है? क्योंकि आप जनता के बीच रहते हैं कि लोग इस कानून को चाहते हैं या नहीं चाहते, अभी क्या उनका मत है?
देखिए, लोगों का मत है इस समय के जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू हो। ये बहुत लंबे समय से है कि पहले हम दो और हमारे दो के तहत आप पहले आपने देखा था कि गाड़ियों पर भी लगा रहता था, सब जगह लिखा रहता था कि भाई हम दो और हमारे दो, लेकिन आज तक कोई भी सरकार इस कानून को लागू नहीं कर पाई। ये एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। आज जो शिक्षित परिवार हैं, चाहे वो किसी भी जाति धर्म में हो, कोई ऐसी भेदभाव वाली नहीं, हम सरकार से जो मांग कर रहे हैं कि बिना जाति धर्म के ये कानून देश में लागू किया जाए, ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर ये कानून लागू नहीं होता, अब इतने पढ़े लिखे शिक्षित युवा बहन भाई इतने सड़कों पर बेरोजगार घूम रहे हैं, उनके उनके पास नौकरी नहीं है। अगर यही हाल रहा तो आगे आने वाले टाइम में, जैसे पहले ही पता लग रहा था कि बहुत से जो उनको मजदूरी पे जो बीएड की नौकरी, बीएड डिग्री लेके घूम रहे हैं, और भी एमबीए की डिग्री ले घूम रहे हैं, वे सड़कों पर खाली डिग्री के लेकर घूम रहे हैं, लेकिन उनको नौकरियाँ पर्याप्त रूप से सरकार के पास नहीं है। अभी कोरोना काल अगर संकट चला है तो इसमें बीमारी के लिए हॉस्पिटल में जगह नहीं है या डॉक्टर्स नहीं है, तो ये एक बहुत बड़ी समस्याएँ हैं। अगर समस्याओं का हल करना है तो जनसंख्या नियंत्रण कानून सख्त लागू करना पड़ेगा।
आज क्या खास प्रोग्राम रहा है यहाँ पर?
आज जो काम कलेक्ट्रेट पे हैं बागपत, क्योंकि 11 जुलाई विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में पूरे भारत में हम मनाते हैं और आज 9 तारीख है, दो दिन पहले इसलिए ये कार्यक्रम करना पड़ा क्योंकि दो दिन अवकाश है, कलेक्ट्रेट बंद है, इसीलिए दो दिन पहले का अवकाश रखा गया है। लेकिन 11 तारीख को आप अपने स्थानों पर जनसंख्या समाधान फाउंडेशन के सभी लोग ये कार्यक्रम फिर भी करेंगे। और जो ज्ञापन आज मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जी को दिए गए हैं उनमें ये स्पष्ट है कि अभी जैसे उत्तर प्रदेश सरकार ने भी इस पर थोड़ी दो बच्चे कानून को लेकर थोड़े कानून की प्रक्रिया करी है कि हम कानून लागू करेंगे, तो हम उनसे ये भी मांग करते हैं कि जनसंख्या नियंत्रण कानून मजबूत लागू करें, सख्त। अगर हल्के में लागू किया गया तो उसका बहुत भारी नुकसान हमारी देश की जनता को झेलना पड़ेगा। और आज हर जन की आवाज़ बनती जा रही है, क्योंकि जब सात के आठ साल लगभग जनसंख्या समाधान फाउंडेशन इस पर काम कर रहा है और भी संस्थाएं अपने काम कर रही हैं, लेकिन जो काम कर रहे हैं उस पर अब मजबूती के तरीके से सरकार से मांग करते हैं कि कानून लागू किया जाए।
मैं एक बात आपसे पूछना चाहूँगा महोदय कि जो यहाँ अधिकारियों से लगभग आपकी बात होती रहती है, उनका क्या रवैया है, क्या वो आपको किस तरीके का आश्वासन देते हैं?
मैं जनसंख्या समाधान फाउंडेशन जिला बागपत तरुण तोमर। अधिकारियों से जैसे आज बात हुई है, उनको कोई रुचि नहीं है। टू चाइल्ड पॉलिसी पे कोई उनका वो नहीं है, ना हमारे यहाँ विधायकों का ना अधिकारियों का इसमें कोई रुचि नहीं है उनकी। जैसे आज बात हुई हमारे डीएम साहब से, उन्होंने ये कह दिया कि मैं विज्ञापन थोड़ा लेता हूँ। अरे भाई, जनता के तो नौकरी लेते हैं तो उन्हें तो विज्ञापन लेना पड़ेगा। और जी हम समाज सेवा का कार्य कर रहे हैं, हम अपना निजी स्वार्थ थोड़ा, हम तो पूरे भारत का कार्य कर रहे हैं, पूरे देश देश के विकास में जो बाधा हमारी जनसंख्या नियंत्रण कानून बन रही है तो पूरे देश का विकास होगा। और जी हम ये चाहते हैं कि ये जल्दी से जल्दी कानून लागू हो। एक बात और बताओ, इसमें जि, जिसके पास ज़मीन नहीं है, रहन खान के पैसे नहीं है, वो तो दस दस बच्चे पैदा कर रहे हैं। जिनके थोड़े क्षमता है कि वो एक बच्चे पैदा कर रहे हैं, वो पाल पोस के
यानी कहीं ना कहीं वो समझदारी दिखा रहे हैं।
समझदारी नहीं, ये तो गलत है। नहीं दो ही बच्चे करो ना, यही अपने पालन पोषण भी कर सकते हैं माँ बाप का, वही पढ़ा लिखा कर उन्हें देश के उसमें भागीदार कर सकते हैं विकास में, उनके इंजीनियर बनाओ, पढ़ाओ लिखाओ। तो ज़्यादा बच्चा पढ़ना तो देश के लिए खतरा ही है। आपस में देखो ज़्यादा ज़्यादा जनसंख्या होती है, भाई भाई की भी लड़ाई होती है। जैसे दस भाई पैदा हो गए घर में, उनके झगड़े होंगे। और ये जी पूरे देश में इतनी जनसंख्या बढ़ेगी तो झगड़े भी होंगे। गरे
आपका ये आंदोलन कब तक चलेगा, क्या कहोगे?
मेरा आंदोलन, जो हमारा आंदोलन है, चौधरी अनिल जी और ममता सहगल जी इस आंदोलन को चला रहे हैं। जैसे भी उनके दिशा निर्देश आते रहेंगे, हम इस आंदोलन को ऐसे ही चलाते रहेंगे।
कानून बनने तक हम बनने तक।
कानून बनने तक इस कानून को, इस आंदोलन को चलाते रहेंगे।
साफ तौर पर जिस तरीके से इन्होंने बताया जो यहाँ के जिलाध्यक्ष है कि जब तक ये कानून नहीं बनेगा तब तक आंदोलन चलता रहेगा और देखते हैं कब तक ये कानून बनता है और कब तक इन लोगों की ये जो मेहनत है कहीं ना कहीं एक बड़े लेवल पर जो कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, ये सफल होती है। जब तक के लिए नमस्कार।
आप फ़ोटो ले रहे हो, वीडियो ले रहे हो?